मैं जब भी लोगों को पूछता हूँ कि आपने अपनी लाइफ में अपने इमोशन्स के लिए क्या रूल सेट की हुए So people often say कि मैं positive emotions तभी फील करता हूँ जब मेरी लाइफ में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 चीज़े हो जाए So for example, when you feel successful, people say मैं अपने आपको successful तभी मानूँगा जब 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 चीज़े हो जाए So that's a very difficult rule So this person has set very difficult rule to feel positive emotions अच्छा उसी को मैं अगर पूछता हूँ कि आप अपने आपको upset कब मानते हूँ और when do you get upset So ये बोलते हैं कि मैं upset तब हो जाता हूँ जब You know, मैं कोई बात पूल रहा हूँ और मेरी स्पाउस जो है मुझे इसका जवाब नहीं है या तो मेरे हिसाब से चीज़े नहीं है या तो मैंने किसी को कोई काम दिया और इमेरेटली वो काम है ये सारी चीज़ों मैं upset हो जाता हूँ So what this person has done is this person has set very easy rule to experience negative emotions Now, Tony Robbins always says this It has to be in completely reverse order Whenever you want to feel positive emotions set very very easy rules And for negative emotions set a very very difficult rule So when someone asks you के आप हैपी कब होते हो I feel happy on very very small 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 चीज़ों That's a very easy rule Okay, आप अपसेट कब होते हो मैं अपसेट? अचा मैं अपसेट तब होता हूँ जब मैंने 100 लोगों को अपरूच किया 100 के 100 लोगों ने मना कर दिया या उसके बाद बागी के 100 लोगों को मैं अपरूच किया उन लोगों ने भी मना कर दिया उसके बाद बागी के 100 लोगों को मैं अपरूच करता हूँ तो एक्स्पीजेंस नेगेटेव पूशिंज थिंक अबाउट इट एंड लेट मी नो कि आपने अपनी लाइफ में अपनी इमोशन के लिए इजी रूल सेट कियो है या तेपिकल रूल सेट कियो है